20 years के 20 के आसपास आप हो तो सब को कह रहा हूँ, लड़कों को, लड़कियों को दो तरीके हैं अपनी लाइफ जीने के पहला तरीका मैं बताता हूँ आपको आप 20s में हो, ये तो जवानी के दिन है ये तो हसने खेलने के दिन है छोड़ो पढ़ाई बढ़ाई, आश करो, ठीक है ये तरीका है, कर सकते हो, खूब आश करो दिन में 10 सेल्फी लगाओ इंस्टाग्राम पे लाइक्स गिनो बैटके सारा दिन क्योंकि भई लाइक तो मेरे 25 लाइक आगए, मेरे 25 लाइक आगए पाटी करो रोज, दारूपी हो, ठीक है, नहीं, सुनो अभी, सुनो पूरी, पाटी करो, माक्स, वाक्स, एंट्रेंस एक्जाम, छोड़ो यार, कुछ ना कुछ तो लाइफ में होई जाता है, ये पापा, मम्मी बकवास करते रहते हैं, ये रिलाइबल क्लासेज वाले, क्य मैं उनके साथ पाटी करना चाहता हूँ, खुब पाटी करो, टीवी देखो छे साथ गंटे रोज, यूट्यूब पे तीन गंटे दिन चैक फ्लूडिया के वीडियो देखो, सो जाओ, बारा बजे उठो, ये लाइफ है, सब लोग इसलिए जीना चाहते हैं न, कि आश करें करेंगे, हम अभी कर रहे हैं, लोग पागल हैं जो इतना करियर बना रहे हैं, हमने तो खुदी जीवन का मंतर सीख लिया है, कि टेंशन नहीं लेने का, एश करो, ये कर सकते हो, करो, ठीक है, पूरा ट्वेंटी ये करो, ठीक है, फिर पता है क्या होगा, फिर आप थर्टी क जिन्होंने करियर की प्लाइनिंग कियोगी, उनकी अच्छी नौकरिया लग गई होगे, आपके पास नौकरी नहीं है, आप थर्टी के होगए, आपके मम्मी पापा जाके हाथ जोड रहे होगे, भई मेरे बच्चे की नौकरी लगवा दो, आप खुच जाके बोलोगे, मे आप फॉट्टी के होगे, आपके पास कोई पैसे नहीं बचे होगे, क्योंकि आपने बड़ी सिंपल सी नौकरी की थी, आपके पास अच्छी नौकरी तो थी नहीं, तो एट फॉट्टी पे आपके पास कोई पैसे नहीं है, और बच्चे जा रहे हैं स्कूल, स्कूल की फी बिदाइर भी चड़ गया है फिर आफ 50 के होजगे तो अभी उधार चड़ा हुआ है पैसे जीरो है फिर आफ बुद्डे होने लग रहे होगे फिर आपकी वह जो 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 जब है वो भी चली जाएगी फिर अब रिटार हो जाओगे रेटार्मेंन के पास आपके पास पैसे न लगे रहोगे। जैसे तैसे 60, 70, 80 होके वेट करोके मरना है। ये एक जीने का तरीका है। पर 20s में आपने आश किया है। समझे। उसके बाद बिल देते रहोगे पूरी लाइफ। लेकिन 20s में बॉस क्या हमने इंस्टाग्राम पे फोटो लगाई। जब हॉस्पिटल का इ लाज देने के पैसे नहीं होंगे। तब ये याद करना कि मैंने तो लेकिन इंस्टाग्राम की सेलफी तो बड़ी अच्छी थी यार। ये कर सकते ह। ये है प्लान A या दूसरा प्लान बना लो, प्लान B कि बॉस मैं मेहनत करूँगा 20-30 जम के। इतनी मेहनत करूँगा ज ले रहे हैं, अभी exam हो रहे है entrance, आप 40 पे थो ना दे सकते हो, अभी मेरे को अच्छी जगा जाना है, अच्छी पोस्ट लानी, जो भी आपका सपना है वो मेरे को करना है, वो मैं करूँगा और फिर मीजब secure job लग जाएगी, फिर मैं money की कोई problem नहीं होगी, घरवर ठीक हो जाएगा, 30 में मैं पैसे save करूँगा, आप 30 में पैसे save करोगे, अपने assets बनाओगे, mutual funds लोगे, घर लोगे, वो invest करोगे, वो और पैसा बना के आपको देंगे, FD से आपको interest आएगा, आप 40 में पहुंचोगे, आपकी खर्चे बढ़ेंगे, लेकिन आपके पास इनाफ पै जाओगे, आप travel करोगे, आप दुनिया घूमोगे, मरोगे फिर भी, मरना सबको है, एक life ये भी हो सकती है, अब आपको चुनना है, कि ash वाली life, 20's वाली चाहिए, या 20's के रगड़े वाली life चाहिए, कहने की बात ये है, कि ये जो 20 का साल है ना, दशक, ये बहुत important है, ये 30 से 70 तक या तो इसका आपको, इसका फल खा सकते हो आप, या 30 से 70 तक आप इसका बिल भर सकते हो, अब age जवानी की है, age ऐसी है कि लगता है कि यार सब मस्ती भी अभी करनी है, तो समझ नहीं आता क्या करना है, इसलिए मैं आपको clear करके दे रहो क्यों कि मैं अभी 44 का हो जाओंगा, और अब मैंने realize कि यार ये मेरे जितने batchmates, जितने schoolmates, जिन्होंने 20s में रगडा खाया वो भी tension free है, और जिन्होंने खूब आश की उस ताइम पे, खूब गूमे, बाइक्स पे इदर उदर, वो आज भी धक्के खा रहे हैं, और धक्के खाते रहेंगे, अब मैं आपको डराना नहीं चाता लाइफ के बारे में, पर जीवन में कश्ट तो है, ये तो गौतम बुद्धा ने काया, मैंने नहीं काया, लाइफ इस सफरिंग, जीवन में आप सोचते हो ना कि यार हम लोग ये चाते है कि कश्ट ना हो, मेहनत करने में कश्ट होता है, चाये वो पढ़ाई की हो, चाये वो जिम जाना हो, चाये वो कुछ भी करना हो, वो कश्ट डायक चीजे हैं, हमें लगता है पेन ना हो, कश्ट ना हो, और हम कैसे तैसे अपनी लाइफ गुजार ले, पर जो आदमी एक्सरसाइज नहीं करता, इसकी हिल्थ खराब हो जाती है, तो वो ही ऐष्ट जो उसने करी, वो ही उसको बाद में दुख दिती है, हमें लगता है कि, एक घर हो जाये बड़ा मज़ा आ जाएगा यार, आप घर लेते हो, वो ही घर जो आपको सुक देता है, एक दिन उसका फलश खराब हो जाता तो आ बाद में आपको दुख होगा और जो चीज़ आपको दुख देती है वो बाद में सुख भी देती है यह 20 में कोई नहीं बताता यह बात लोग समझते 70 में जाके बाबा वगरा के साथ बैठके तब इस ग्यान का कोई फायदा निया तब ऐसी मरना है अब क्या फायदा हुआ स स्पिरिच्वालिटी वगरा में को लगता है पहले सिखानी चाहिए बाद में सीखते जाके जब सब जिन्दगी जी जब बैठके सारा दिन टाटास काई देखने आप क्या सीख रहे हो यार सो कश्ट से बढ़ डर हो यह मत सुचो कि यार मेरी लाइफ में तो बड़ा कश्ट है यह एक्जाम मतलब का मैंने क्यूंकि आदा आपका माइंड उसी लिए भाग रहा है आपको यह प्रेपरेशन नहीं करनी क्यूंकि आपको लग रहा है कौन यह बेड़ा उठाए मेरे को इससे दूर रहना है लेकिन यही आपको सुख देगा बाद में और जिस चीज से आप भाग रहे हो और आप सोच रहे हो कि आज मुझे सुख मिल रहा है कि मुझे वो काम नहीं करना पड़ रहा है मेरे को दो गंटे और सोने को मिल रहा है मेरे को दो गंटे और पाट होते होंगे, ऐसा कोई genius नहीं है सर से पूछो कितने ordinary बच्चों का हुआ कितने बच्चों का लगता है कोई chance नहीं होने का बस उन्होंने decide कर लिया कि मुझे करना है आधी problem इसमें solve हो जाती है जब आप मन से कहते हो कि मुझे करना है तो अगर यहां आही गए हो इस function में आप आही गए हो तो सोच लो कि मुझे करना है मेरे को यह 10 साल जो है आगे के waste नहीं करना है चाहे आप मेरी सुनो या किसी और कि सुनो बट waste बद करना है यह time क्योंकि यह time निकल जाता है जिसे sand glass होता है न उपट से प्रेट गिरती रहती है यह रुकेगा में यह चला जाएगा पिक्चरे देखते देखते भी जाएगा